हेलो स्टांडर पीज, सब्जेक्ट हिंदी, लेसन नमबर ट्वेल्ट, उसका नाग है दुन दुमा गाव के बच्चे, कौन से गाव के बच्चे? दुम दुमा गाव के बच्चे, तुई ही बच्चों से अपार समता होती है, सकती उसमें स्वयम कुछ करने की लगन पैदा करना आवस्च है, प्रस्तु कहानी में एक कहानी है, स्टोरी है, विद्यादमित लोग, दुम दुमा गाव के लोगों की परिशानी, इसकी परिशानी है, के पानी की जो दूर करने के लिए, बच्चे कैसे कदम उठाते हैं, उसका निरुपाण ये स्टोरी में किया गया है, बच्चे इस कहानी के प्रेडित होका, कक्सा यानि के जो वर्ग हमारा विद्यालाई और गाव की समस्या का जो हल करते हैं, कौन करता है हल, दूंदमा गाव के बच्चे, तो उसमें जाखूरता जो दूनना, दूनने में होगे और कार्य भी करें गहीं, बच्चे, आगे सुनिए इद्याद में तो उसमें क्या गाय ना चाहते हैं श्रोनी में, ये दूंदमा गाव है, ये हमेसा पानी की कमे रहती ह कम ये डले जश्ट, अबा, पानी या हैं के जल, नीर, केथ खुप जाते हैं, केथ सुख जाते हैं, लोग परिसा, परिसा में दुखी या व्याकूर रहते हैं, पर कोई उपार, उपाई लगती, या तरकिं नहीं कर पातें, बच्चे पारी से खेलना चाहते हैं, प्यारना चाहते हैं पर कहा एक दिन बच्चे खेल के मैदान में इकटा हुए उन्होंने पाने की कमी दूर करने की सोची मैं बादों से प्रात्ना यानिके विनंति करूंगा और रोच बर्सो बिल्लू बोला बादों रोच कैसे बर्स रखते हैं महिमा बुली रोच कैसे बर्स सकते हैं इसका जो मोसम होता है मोईसुन का तब ही वो बरस पाता है लेकिन दूसरे मोसम की तो जब का है तब फिर क्या हो, सब सोचने लगे, क्यों न एक बड़ासा गड़ा, गड़ा है खड़ा, खोदे, जिसमें बारिस का खुप सारा पानी भर जाए, कौन बोला ये, रजिया, हाँ हाँ, ये ठीक है, सारी बच्चे बोड़े, फी बच्चे लाए, पाड़े, कड़ाई, कुदाल और तसले, तसले, तके कटो रखे, आकार का जो बड़त, वे जमिन उत्ते रहे, मिट्टी दोते रहे, दोते यानि के उठा कर लेना, बाहर भ्यक्ते रहे, बच्चो को काम करते होए, गावालों ने देखा, वे भी बच्चो के साथ काम करने में जुट गए, साथ में, बच अचे मीजा ये लिए ही काम करें इसा तरह, बरसा बिस तलाम में पानी बहरा, पानी से खेतों की सिचाई हुई, खेतों में मक्रा, मक्रायरमाई जो जो हम खाते हों विध्यादमित्रों और दान अचावा, लोग खुस हुए और बच्चे पानी में चपाचा खेर रहे थी तो विद्यात्यमेत्रों एमेनेलेसन आपको पुरा दिया आप उसमें उम्माद करते करते मुझे बालबुप में लिवकर बिजना है ठैक्ट करते हैं